हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल। कई हाल चाल है थारा? आनंद में हो? तो दोस्तों अब मैं स्टार्ट करता हूं आपके साथ में आरएएस सीरीज का मेरा तीसरा लेक्चर। तीसरा मैं अपनी तरफ से अपना अस्त्र आप पे प्रयोग करूंगा। पहले लेक्चर में मैंने आपको बताया आरएएस कैसे आपकी एक ड्रीम जॉब बन सकता है, एक ऐसा सपना जिसे देखने में लोग डरते हैं, वो सपना आप भी कैसे अचीव कर सकते हैं दोस्तों। सेकंड लेक्चर में मैंने आपको बताया कि basic information about RAS, RAS के बारे में जो दूसरी जानकारियां आपको जरूरत है दोस्तों, आपके जैसे अलग स्टूडेंट्स को जरूरत है जो डरते हैं कि हम आरएएस को कैसे क्लिक करेंगे, उनके बारे में सेकंड स्टेप मैंने अपने सेकंड लेक्चर में पेश करी थी। आज मैं तीसरा लेक्चर आपके सामने लेकर आ रहा हूं, RAS प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन सिलेबस। जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि आरएएस परीक्षा में, आरएएस एग्जामिनेशन में तीन लेवल्स होते हैं दोस्तों। प्रारंभिक परीक्षा यानी कि प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, मुख्य परीक्षा जिसे हम मेंस एग्जामिनेशन भी कहते हैं, इंटरव्यू सेक्शन जिसे हम साक्षात्कार का रूप देते हैं दोस्तों। तो पहली सीढ़ी आपको चढ़ने के लिए दोस्तों RAS प्रिलिमिनरी एग्जाम, आरएएस प्रारंभिक परीक्षा के पाठ्यक्रम यानी कि सिलेबस के बारे में आपको जानकारी की जरूरत पड़ेगी। सिलेबस क्या चीज होती है दोस्तों? सिलेबस या पाठ्यक्रम वह चीज है जिसमें आपको ये जानकारी मिलती है कि आपको किस दायरे में रहते हुए तैयारी करनी है, क्या क्या सब्जेक्ट्स आपको, मेन टॉपिक्स आपको कवर करने हैं दोस्तों। और मैंने आपको, जैसे मैंने पहले लेक्चर में आपको कहा था दोस्तों, कोशिश करते रहिए, क्योंकि कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। उसी हार में ही उसे जीत का रास्ता मिलता है। अगर वो कोशिश करेगा दोस्तों, मान लीजिए आप पांच बार फेल हो गए, पांच बार आप नाकाम रहे, तो आपको ये नहीं सोचना है कि मैं पांच बार नाकाम रहूं रहा, अगली बार कामयाब कैसे होऊंगा। आप ये सोचिए उसको पॉजिटिवली कि आपने पांच रास्ते ऐसे देख लिए जिन पे चलकर आपको नाकामयाबी मिल सकती है, और कामयाबी का रास्ता, कामयाबी का सफर दूसरा है। उस सफर में हम आपके साथ हैं। आपने सपने देखे, लेकिन फिर मैं आपको कहूंगा, सोचने से कहां मिलता है तमन्नाओं का शहर, कुछ दूर चलना भी पड़ता है मंजिल पाने के लिए। तो आप सिर्फ सोचते रहेंगे, सपने देखते रहेंगे, उससे कुछ नहीं होगा। जैसा कि पहले लेक्चर में मैंने आपको कहा था, मैं आपको मझधार में छोड़ूंगा नहीं, मैं आपके साथ चलूंगा। As a mentor, as a guide मैं आपको गाइड करता रहूंगा किस स्टेज पे आपको क्या एक्शन लेना है। बीच बीच में मोटिवेशनल वीडियोस भी डाल के, और मेरे इन्हीं जो नॉलेजेबल वीडियोस है उनमें मोटिवेशंस का ज्ञान आपको देंगे। आपके अंदर वो आग मैं जगाता रहूंगा, उस आग की लौ को मैं ठंडी नहीं पड़ने दूंगा दोस्तों। आपको मैं एग्जामिनेशन हॉल में सक्सेसफुल देखना चाहता हूं। पिछले वीडियोस में जो लाइक्स एंड सब्सक्राइब्स आपने दिए हैं दोस्तों, वही मुझ में मोटिवेशन पैदा करता है, वही मुझ में जुनून पैदा करता है कि मैं आपको फिर से और नया ज्ञान देता रहूं, नई रचना आपके दिमाग में करता रहूं।
तो दोस्तों आपको गाइड करने के लिए मैं हमेशा तत्पर रहूंगा IPA, IPA institute के साथ में। IPA institute जो आपको CA, CS and civil services की तैयारी कराता है, आपको सारी जानकारियां वहां पर मिलेगी दोस्तों। बहुत ही गाइडेड, बहुत ही टैलेंटेड फैकल्टीज हैं दोस्तों वहां पर, जो आपको सारे फैक्ट्स एंड सारे आपको जो मुसीबतें हैं, जो आपके दिमाग में कंफ्यूजन्स हैं, उन्हें क्लियर करेगी दोस्तों। तो we are with you and we are with you always, we will guide you there, जैसे आप वहां पर पहुंच सकेंगे दोस्तों। तो फिर आपने सपना देख लिया, मैंने आपको कहा कि चलिए दोस्तों, फिर उठो तो ऐसे उठो, उठो तो ऐसे उठो कि फक्र हो बुलंदी को, झुको तो ऐसे झुको कि बंदगी भी नाज करे। तो दोस्तों ज्ञान बहुत हो गया। अब मैं जो आज के वीडियो में आपके लिए जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, उस जानकारी की शुरुआत आपसे करूंगा। जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों, RAS परीक्षा का आयोजन राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा किया जाता है, जिसका दफ्तर है अजमेर में। RAS प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन यानी कि RAS की प्रारंभिक परीक्षा के बारे में आज डिस्कशन करने के लिए मैंने अपना लेक्चर रखा है दोस्तों। उसमें दोस्तों RAS, जैसा कि मैंने आपको बताया था, RAS की प्रारंभिक परीक्षा है, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन एक स्क्रीनिंग टेस्ट है। इसके जो नंबर्स आपके आएंगे वो मेरिट लिस्ट में काउंट नहीं होंगे। सिर्फ यहाँ पे ये छंटनी परीक्षा है दोस्तों, इसमें छंटनी कर दी जाएगी कि कौन केपेबल है मेंस लिखने के लिए, किसके पास बेसिक नॉलेज है और किसके पास नहीं। जैसा कि मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर्स में कि RAS का Syllabus आप डाउनलोड कर सकते हैं, RAS के बारे में, नोटिफिकेशंस के बारे में, उसके एडवर्टाइजमेंट के बारे में आप सारी जानकारी ले सकते हैं आरपीएससी की वेबसाइट पर, जिसका नाम है rpsc.rajasthan.gov.in। अब आपको बताऊं दोस्तों कि प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जो होता है, जिसको हम प्रारंभिक परीक्षा का नाम भी देते हैं, उसकी क्या स्टेजेस होती हैं, उसका क्या पैटर्न होता है दोस्तों। उसमें सिर्फ एक पेपर आएगा दोस्तों आपके पास, उस पेपर का नाम है general knowledge and general science. अब उस पेपर को आपको करने के लिए मार्क्स दिए गए हैं दोस्तों 200 मार्क्स, यानी कि 200 मार्क्स के लिए आपको लड़ाई लड़नी है। इसका ड्यूरेशन है दोस्तों 3 घंटे का, इसमें 150 क्वेश्चंस आएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण जानकारी जो आपके लिए है, जो आपको याद करने लायक चीज़ है, वो ये है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है। ये ऐसा जरूरी है दोस्तों, ये एक ऐसा अस्त्र है। मान लीजिए आप कहीं बाजार में गए एक पिस्टल खरीदने के लिए और आपको आदमी ने बताया नहीं कि पिस्टल बैकफायर भी करती है, तो आपके कंधे में चोट आ जाएगी और आप उसके कारण जो आपका अस्त्र है वो आप पे ही उल्टा पड़ जाएगा। तो दोस्तों नेगेटिव मार्किंग वो चीज़ है जिसमें आपको हमेशा पेपर देने से पहले ये ध्यान रखना चाहिए कि आप अगर 150 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने जा रहे हैं तो कट ऑफ लिस्ट क्या गई है RAS की पिछले 3-4 सालों में। कट ऑफ लिस्ट RAS की जा रही है दोस्तों 40 टू 50% के आसपास। अगर 150 में से 75 क्वेश्चंस आपको लग रहा है यू आर 100% श्योर, तो मैं कहूंगा आपको आगे वाले क्वेश्चंस में रिस्क कम लेना चाहिए।
क्योंकि नेगेटिव मार्किंग ऐसी चीज है कि जो कमाया हुआ है वो आप वहीं खो सकते हैं। जैसे शेयर मार्केट के बारे में कहा जाता है कि कमाई हुई शेयर मार्केट की दौलत आपने शेयर मार्केट जब नेगेटिव गया उस समय खो, खो दी। तो इसलिए अपने को वैसा बेवकूफ नहीं बनना है, बुद्धिमानी तरीके से आपको अपना पेपर अटेम्प्ट करना है दोस्तों। ये सारी नॉलेज मैं आपको आगे वाले वीडियोस जो आएंगे दोस्तों, जिसमें आपको मैं स्ट्रेटेजी के बारे में डिस्कस करूंगा, आपको वो मैं पूरा रोड मैप बना के दूंगा कि जिस पे आप चलते हुए आरएएस या राजस्थान की जो दूसरी परीक्षाएं हैं उन्हें क्लिक कर सकते हैं। दोस्तों उसके बाद में हम आते हैं आरएएस के Syllabus के बारे में। अब आरएएस का Syllabus दोस्तों आपको जैसे मैंने बताया साइट पे मिल जाएगा, लेकिन साइट पे आपको उसको क्लासिफाइड करके जानकारी नहीं दी जाएगी कि आरएएस में जो भी टॉपिक्स आपके Syllabus में आए या पाठ्यक्रम में आ रहे हैं, उस पाठ्यक्रम को आप दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं दोस्तों। उसमें से एक हिस्सा जिसमें सिर्फ राजस्थान के बारे में जानकारी ली गई है, राजस्थान के डेटा या राजस्थान के फैक्ट्स ज़्यादा से ज़्यादा आपको कवर करने हैं। दूसरा हिस्सा आता है जो जनरल टॉपिक्स है, जिसमें इंडिया एंड द वर्ल्ड यानी कि भारत और दूसरे विश्व की जानकारी आपको वहां पे चाहिए। तो दोस्तों जो राजस्थान के स्पेसिफिक पार्ट्स हैं उनके बारे में आपको देखिएगा, इसमें इनके बारे में आपको मैं आगे पूरी नॉलेज भी दूंगा, पर आपको पहले ये पॉइंट समझा दूं मैं दोस्तों। फर्स्ट पॉइंट है दोस्तों literature, tradition, culture, art, history and heritage of Rajasthan, यानी कि राजस्थान का साहित्य, राजस्थान की लोक कला, संस्कृति, राजस्थान का इतिहास, इसके बारे में पूरी जानकारी आपके पास होनी चाहिए स्टूडेंट्स। उसके बाद में आते हैं ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान, जिसको कहते हैं राजस्थान का भूगोल। तीसरा पॉइंट है administrative and political system of Rajasthan, Rajasthan का प्रशासनिक व राजनैतिक सिस्टम कैसा है, इकोनॉमी यानी कि राजस्थान की अर्थव्यवस्था कैसी है, और करंट अफेयर्स जिसको हम समसामयिकी के नाम से जानते हैं हिंदी में। करंट अफेयर्स के लिए आपको दोस्तों आज से ही न्यूज़पेपर और मैगजीन्स को पढ़ना चालू कर देना चाहिए। न्यूज़पेपर्स में जो एडिटोरियल्स आने आते हैं उसमें से आप अपने नोट्स बनाइए, कैसे उस एडिटोरियल में सारी जानकारी दी गई है, कैसे कनेक्ट किया गया है अलग अलग फैक्ट्स को, वो आप समझने की कोशिश कीजिए। वो मेंस में आपको आंसर लिखने में बहुत हेल्प करता है दोस्तों। मैगजीन्स आपको मंथली या वीकली एक मैगजीन बांध लेनी चाहिए जिसमें जो डेटा आते हैं उन डेटा को आप रेगुलरली पढ़ते रहिए, रेगुलरली रिवाइज करते रहिए, क्योंकि आप ये समसामयिकी ऐसा एक सब्जेक्ट है दोस्तों, एक ऐसा टॉपिक है जिसको आप अगर चाहें तो 10 दिन या महीने भर में पूरा कवर नहीं कर सकते हैं। उसके लिए आपको स्टेप टू स्टेप चलना पड़ेगा, एक क्रोनोलॉजी क्रम सेट सेट करना पड़ेगा। रोज का आपने एक घंटा न्यूज़पेपर को दिया, आप ऑल इंडिया रेडियो पे जो न्यूज़ चैनल पे न्यूज़ आती है उसको भी पढ़ सकते हैं। जनरली आप इन न्यूज़ चैनल्स पे मत जाइएगा जिन पे बिना मतलब की बहस छिड़ी रहती है। और लोकसभा, राज्यसभा, टीवी भी देख सकते हैं, उसमें भी करंट अफेयर्स के काफ़ी डेटा आपको मिलेंगे, कैसे डिस्कशन करते हैं, कैसे एडिटोरियल्स लिखते हैं, कैसे आपके दिमाग में जो चीज़ है आप उसको सामने एग्जामिनेशन हॉल में एग्जामिनर को समझा पाएंगे, ये चीज़ें आपको उसमें लिखनी है।
अब दोस्तों इन राजस्थान के पार्ट्स मैंने बता दिए आपको। अब मैं आता हूं जनरल टॉपिक्स पे। जनरल टॉपिक्स में दोस्तों राजस्थान का इतिहास, भारत का इतिहास यानी कि Indian history, ancient, medieval, modern यानी कि प्राचीन, मध्यकालीन व आधुनिक इतिहास यानी कि राजस्थान का। स्टूडेंट्स उसके बाद में आता है भूगोल। भूगोल हमने राजस्थान का, राजस्थान के पार्ट्स में देख लिया। इसमें आपको आएगा विश्व भारत का भूगोल, Indian political system, constitution and governance यानी कि भारत का राजनीतिक सिस्टम कैसा है, राजनीतिक प्रणाली कैसी है, यहाँ का संविधान कैसा है और यहाँ का शासन प्रणाली कैसी है। Economic concepts and economic Indian economy यानी कि भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में, साइंस एंड टेक्नोलॉजी विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में, रीजनिंग एंड मेंटल एबिलिटी जिसको आप समझते हैं, इसमें मैथ्स के क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग आपकी रीजनिंग के बारे में जानकारी इसमें होगी, करंट अफेयर्स वही समसामयिकी की, राजस्थान लेवल पर राजस्थान की पढ़ेंगे, इसमें वर्ल्ड की और इंडिया लेवल की आपको समसामयिकी पढ़नी है। उसके बाद दोस्तों Syllabus के मैंने आपको Syllabus के पार्ट्स कर दिए हैं, Syllabus को आप कैसे डिवाइड करके पढ़ेंगे। उसके बाद दोस्तों मैं आता हूं पहले टॉपिक पे जो राजस्थान इंडिया का जो हिस्ट्री के बारे में है या राजस्थान की हिस्ट्री के बारे में है, जो मैंने आपको अभी पहले डिस्कस किया था, history, art, culture, literature and tradition of Rajasthan. इसमें जो पॉइंट्स, मेन पॉइंट्स आपको कवर करने हैं वो पॉइंट्स आते हैं दोस्तों, major landmarks in the history of Rajasthan, major dynasties, their administrative revenue system and socio cultural issues, यानी कि राजस्थान के इतिहास के प्रमुख जो टर्म पीरियड्स रहे होंगे उनके बारे में, प्रमुख राज्यवंश राजवंश रहे हैं उनके बारे में जानकारी चाहिए होगी, उन समय के प्रशासनिक और वहां के राजस्व के सिस्टम के बारे में चाहिए होगा और सोशियो कल्चरल इश्यूज के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। दूसरा आता है दोस्तों कि राजस्थान का क्या रोल रहा है फ्रीडम मूवमेंट में, इंडियन फ्रीडम मूवमेंट में, freedom movement, political awakening and integration, यानी कि जो हमारा आज़ादी का संघर्ष रहा है उसमें राजस्थान का या, क्या योगदान रहता है, कैसे राजस्थान के राज्य को बनाया गया अलग अलग रियासतों को बना मिलाकर, उसके बारे में जानकारी चाहिए। फिर आर्किटेक्चर के बारे में जिसमें आता है दोस्तों फोर्ट्स एंड मॉन्यूमेंट्स, यानी कि किले और मकबरे और दूसरी जो चीज़ें हैं पूरा पुरातत्व काल की। आर्ट्स, पेंटिंग एंड हैंडीक्राफ्ट यानी कि कला व चित्रकला। Important works of Rajasthani literature and local dialects, Rajasthani साहित्य के प्रमुख प्रमुख कार्य और लोकल जो लैंग्वेजेस हैं वे। Fairs, festivals, folk music and folk dances यानी कि मेले, त्योहार और यहाँ की लोक नृत्य, लोक गायन, ये राजस्थान की एक अद्भुत चीज़ें हैं दोस्तों। इसको देखने के लिए बाहर से टूरिस्ट आते हैं, इसको स्टडी करने के लिए जो फॉरेनर्स हैं काफ़ी इंटरेस्ट लेते हैं, क्योंकि यूनिकनेस जो राजस्थान के म्यूजिक में, राजस्थान के डांसेस में, राजस्थान के मेलों में, त्योहारों में है, वो आपको कहीं भी नहीं मिलेगी। उसके बाद दोस्तों आता है seventh point, Rajasthani cultural tradition and heritage.
उसके बाद में रिलीजियस मूवमेंट, सेंट्स एंड लोक देवता, यानी कि संत व लोक देवताओं के बारे में, धार्मिक जो आंदोलन चले उनके बारे में। उसके बाद में स्टूडेंट्स आता है इंपॉर्टेंट टूरिस्ट प्लेसेस, यानी कि जो प्रमुख पर्यटन के स्थल हैं उनके बारे में जानकारी आपको होनी चाहिए। लीडिंग पर्सनैलिटीज ऑफ राजस्थान, ये राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व, उनके बारे में जानकारी आपके पास होनी चाहिए। फिर दोस्तों राजस्थान का पार्ट मैंने कवर कर दिया। उसके बाद में आपको कवर करना है दोस्तों इंडियन हिस्ट्री। इंडियन हिस्ट्री में आपको पहले उसको दो भागों में डिवाइड किया गया है सिलेबस में, एंशिएंट एंड मेडाइवल पीरियड और दूसरा आएगा modern period. Ancient and medieval period में आपको पहला पॉइंट है students salient features and major landmarks of ancient and medieval India. मध्यकालीन व प्राचीन भारत की जो प्रमुख जानकारियां हैं, प्रमुख जो संदर्भ हैं उनके बारे में जानकारी चाहिए। Art, culture and literature and architecture, साहित्य, कला व संस्कृति के बारे में। पहले राजस्थान के बारे में जानकारी ली, अब आप भारत के बारे में जानकारी लेंगे। Major dynasties, their administrative, socio economic conditions, prominent movement, जो प्रमुख राज्य राजवंश रहे हुए हैं उनके बारे में, उनका जो प्रशासनिक प्रणाली थी उसके बारे में, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस और जो प्रमुख आंदोलन चले उनके बारे में। उसके बाद दोस्तों मॉडर्न पीरियड में आपको इस पीरियड में से काफी डेटा आपके कवर किए जाता है, काफी प्रश्न आपके एग्जामिनेशंस में आते हैं। Modern Indian history, significant events, personalities and issues. Modern Indian history को हम 18वीं शताब्दी के बाद में गिनते हैं दोस्तों। उस समय के जो प्रमुख काम हुए, कार्य हुए, उस समय के जो व्यक्तित्व थे, उस समय के जो मुख्य कारण थे, उनके बारे में जानकारी चाहिए होगी। Freedom struggle and Indian national movement, its various stages and important contributions and contributors from different parts of countries, यानी कि भारत का स्वतंत्रता आंदोलन, उसमें किन किन का योगदान रहा, वो कौन कौन से हिस्से को बिलोंग करते थे, उनके बारे में जानकारी चाहिए होगी। Social and religious reform movements in nineteenth and twentieth century, उन्नीसवीं व बीसवीं शताब्दी में जो सामाजिक व धार्मिक आंदोलन चले थे उत्थान के लिए, उसके बारे में जानकारी चाहिए। Post independence consolidation and reorganisation within country, independence के बाद में कैसे देश का निर्माण किया गया उसके बारे में जानकारी चाहिए आपको। उसके बाद दोस्तों हिस्ट्री के दो पार्ट्स आपने कवर किए इसमें, राजस्थान और इंडिया। अब हम आते हैं geography of India and world, मतलब भारत व विश्व की भूगोल के बारे में जानकारी आपको चाहिए होगी। यहाँ पर वर्ल्ड ज्योग्राफी में आपको जो पॉइंट्स कवर करने हैं, ब्रॉड जो यहाँ की फिजिकल फीचर्स जो है, फिर एनवायरमेंटल एंड इकोलॉजिकल इश्यूज जो है, फिर आते हैं वाइल्ड लाइफ एंड बायोडाइवर्सिटी, जिसमें वन वन्य जीव को कवर करें, इंटरनेशनल वाटरवे यानी कि वैश्विक जो नदियां वगैरह उनके बारे में, मेजर इंडस्ट्रियल रीजन जो बड़े औद्योगिक रीजन्स हैं उनके बारे में। फिर ज्योग्राफी ऑफ इंडिया में आपको कवर करना है दोस्तों broad physical features and major physiographic divisions, यानी कि भारत को आप भूगोल के नज़रिए से इसको डिवाइड करना है, जो डिवीजन हुआ हुआ है इंडिया का उसको देखिएगा। Agriculture and agro based activities यानी कृषि और कृषि आधारित जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनके बारे में, खनिज और उनका खनन उसके बारे में, iron, manganese, coal, oil and gas and atomic minerals के बारे में।
Major industries and industrial development, जो प्रमुख उद्योग हैं भारत के उनके बारे में, उनका विकास कैसे हुआ उसके बारे में जानकारी आपको चाहिए होगी। Transportation and major transport corridors, transportation के बारे में जो यातायात है उसके बारे में जानकारी चाहिए होगी और नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में जानकारी चाहिए होगी। सेवन पॉइंट दोस्तों है environmental problems and ecological issues, जो पर्यावरण के जो इश्यूज हैं उनके बारे में जानकारी आपको चाहिए होगी। वर्ल्ड इंडिया के बारे में पढ़ने के बाद आपको राजस्थान की भूगोल के बारे में जानकारी इसमें जरूरत पड़ती है। स्टूडेंट्स उसमें broad physical features and major major physiographic divisions, जैसे हमने विश्व के भारत के बारे में इसके डिविजन्स पढ़े, इसके प्रकार पढ़े, इसका जो बांटो जैसे कैसे बांटा गया है इसको, वैसे आपको राजस्थान के बारे में जानकारी होनी चाहिए। राजस्थान में नेचुरल रिसोर्सेज कौन कौन से हैं उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। स्टूडेंट सेकंड पॉइंट है आपका climate, natural vegetation, forest, wild life and biodiversity, यानी कि यहाँ का वातावरण कैसा है, यहाँ पे कौन सी फल फूल सब्जियां वगैरह पाई जाती हैं, जंगल वन्य जीव के बारे में जानकारी होनी चाहिए, मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए, माइंस एंड मिनरल्स खनिज एंड खनन के बारे में जानकारी होनी चाहिए, जनसंख्या व जनगणना पॉपुलेशन के बारे में जानकारी होनी चाहिए। सिक्स पॉइंट आता है major industries and potential for industrial development, यानी कि यहाँ जो प्रमुख उद्योग हैं और दूसरे उद्योग जिनकी पनपने की यहाँ पर संभावना है उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो ये भूगोल के बारे में पार्ट आपको पढ़ना रहेगा। उसके बारे में आप आएंगे दोस्तों Indian constitution, political system and governance, यानी कि भारत का संविधान, ये उसका राजनीतिक सिस्टम, राजनीतिक प्रणाली और यहाँ की शासन प्रणाली। इसमें दोस्तों स्टूडेंट्स पहला जो पार्ट आता है constitutional development and Indian constitution, यानी कि भारत का संविधान और उसका विकास कैसे कैसे हुआ उसके बारे में जानकारी आपके पास होनी चाहिए। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 एंड 1935 के जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है उनके बारे में, कॉन्स्टिट्यूएंट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में, संविधान सभा के बारे में, nature of Indian constitution, preamble of Indian constitution, fundamental right, directive principles of states, fundamental duties, federal structure, constitutional amendments, emergency provisions, public interest litigation and judicial review, इनके बारे में जानकारियां आपके पास होनी चाहिए। फिर आते हैं दोस्तों Indian political system and governance के बारे में। संविधान के बारे में पढ़ने के बाद जो भारत का राजनीतिक प्रणाली है और यहाँ की जो शासन प्रणाली है उसके बारे में आपके पास जानकारी होनी चाहिए। The nature of Indian state, democracy in India, reorganisation of state, coalition governments, political parties और नेशनल इंटीग्रेशन, यानी कि भारत के जो राज्य है उसका कैसा नेचर है, यहाँ पे गणतंत्र की स्थापना कैसे हुई, कैसे अलग अलग राज्यों को मिलकर बनाया गया, कोएलिशन गवर्नमेंट्स किसे कहते हैं।
पॉलिटिकल पार्टीज, राजनीतिक दल जो है उनके बारे में और नेशनल इंटीग्रेशन के बारे में जानकारी आपके पास होनी चाहिए। सेकंड पॉइंट इसी में है दोस्तों, union and state executive, union and state legislative, judiciary, इसके बारे में जानकारी चाहिए। फिर आपको थर्ड पॉइंट मिलता है प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति, president, parliament, supreme court, election commission, comptroller and auditor general, planning commission, national development council, central vigilance commission, central information commission, Lokpal, national human rights commission. ये अलग अलग संस्थाएं हैं दोस्तों जो कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा हमें प्रोवाइड करी गई हैं, जिसमें आपको राष्ट्रपति, संसद हो जाता है, सुप्रीम कोर्ट हो जाता है, आपका इलेक्शन कमीशन आ जाता है, सीएजी आ जाता है, सीवीसी आ जाता है, लोकपाल, लोकायुक्त, इनके बारे में जानकारी चाहिए। फिर दोस्तों हम आते हैं local self government and Panchayati Raj, Panchayati Raj के बारे में जानकारी चाहिए। Public policy and rights, public के बारे में जो पॉलिसी है उसके बारे में राइट, उनके पब्लिक को क्या क्या राइट्स हैं उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। National public policy as a welfare state, various legal rights and citizen charter, legal जो राइट्स हैं उनके बारे में, सिटीजन चार्टर के बारे में जानकारी होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों हम इकोनॉमी, पॉलिटिकल एंड, अब राजस्थान हमने कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ा, इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में पढ़ा, तो हम राज्य स्तर पे राजस्थान के बारे में आएंगे क्योंकि आरएएस की परीक्षा है तो इसमें राजस्थान की भी आपको जानकारी होनी चाहिए। The political and the administrative system of Rajasthan, इसमें जो पॉइंट्स आपको दोस्तों हैं, फर्स्ट पॉइंट है गवर्नर जिसको राज्यपाल कहा जाता है, चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री, state assembly, high court, RPSC, Rajasthan public service commission, district administration, state human rights commission, Lokayukta, state election commission, state information commission, ये इन संस्थाओं के बारे में आपको सारी जानकारी होनी चाहिए। सेकंड पॉइंट है students public policy, legal rights and citizen charter. Third point आता है दोस्तों, अब हम आते हैं इकोनॉमी ऑफ राजस्थान यानी कि राजस्थान की अर्थव्यवस्था के बारे में। राजस्थान की अर्थव्यवस्था में दोस्तों मैक्रो ओवरव्यू ऑफ इकोनॉमी यानी कि अर्थव्यवस्था का ओवरव्यू आपको होना चाहिए। जो major agricultural, industrial and service sector issues है उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए, उद्योगों के बारे में, कृषि के बारे में या सर्विस क्लास के बारे में, ग्रोथ, डेवलपमेंट एंड प्लानिंग के बारे में के ये जानकारी होनी चाहिए आपको। Fourth point infrastructure and resources के बारे में आपके पास जानकारी होनी चाहिए। मेजर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो विकास के कार्य चल रहे हैं उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। छठा पॉइंट है दोस्तों programmes and schemes, government welfare schemes और S C S T, backward class minorities, disabled persons, destitute women, children, old age people, farmers and labourers, यानी कि जो राज्य सरकार के द्वारा जो स्कीमें चलाई जा रही है, जो गरीबों के उत्थान के लिए, एस सी एस टी जो पिछड़े वर्गों के उत्थान के लिए, औरतों के लिए, बच्चों के लिए, ओल्ड एज पीपल्स के लिए, किसानों के लिए और मजदूरों के लिए, उनके बारे में आपको विस्तृत रूप में जानकारी होनी चाहिए।
उसके बाद में दोस्तों हम आते हैं अगले पॉइंट पे, जिसका नाम है economic concepts and Indian economic basic concepts of economics, यानी कि इकोनॉमिक्स या इकोनॉमी के बेसिक कंसेप्ट्स के बारे में आपको इस इस पार्ट में सारी जानकारी होनी चाहिए। फर्स्ट पॉइंट है students, basic knowledge of budgeting, banking, public finance, national income, growth and development, यानी कि बजट्स वगैरह के बारे में, बैंकिंग वगैरह के बारे में, पब्लिक फाइनेंस वगैरह के बारे में, राष्ट्रीय जो इनकम है, राष्ट्रीय आय है उसके बारे में, और यहाँ का जो विकास हो रहा है उसके बारे में ये आपको संपूर्ण जानकारी या बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। अकाउंटिंग, अकाउंट में आपको कंसेप्ट आना चाहिए अकाउंटिंग का, tools and uses of administration, प्रशासन में आप इसका कैसे उपयोग लेंगे उसके बारे में विस्तृत जानकारी होनी चाहिए। स्टॉक एक्सचेंज और शेयर मार्केट के बारे में जानकारी होनी चाहिए। Fiscal and monetary policies of Indian government के बारे में जानकारी होनी चाहिए। सब्सिडीज, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो राशन प्रणाली वगैरह होती है उसके बारे में, या सब्सिडीज जो दी जाती है पिछड़े वर्गों को उसके बारे में। ई कॉमर्स जो कि आज का सबसे ज्वलंत मुद्दा है दोस्तों, आज के समय ई कॉमर्स को बहुत ही अच्छा लोगों ने उठा के रखा हुआ है, लोगों ने इस पर पूरा ध्यान देते हैं। ई कॉमर्स का टॉपिक आपको पूरा प्रिपेयर करना चाहिए। इन्फ्लेशन के बारे में, इन्फ्लेशन क्या चीज़ है, इसका क्या इंपैक्ट होता है, and what is the control mechanism, कैसे इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सकते हैं, मुद्रास्फीति दर। इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड प्लान प्लानिंग के बारे में, जैसे फाइव ईयर प्लान जो पंचवर्षीय योजना होती है उनके ऑब्जेक्टिव, स्ट्रेटेजी, अचीवमेंट क्या क्या है, मतलब किस लिए बनाए गए थे, इसमें स्ट्रेटेजी प्लानिंग क्या थी और कितना अचीवमेंट इसमें हुआ उसके बारे में। मेजर सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी जो हमारी अर्थव्यवस्था के मेजर पहलू हैं उनके बारे में, जैसे एग्रीकल्चर, कृषि, इंडस्ट्री, सर्विस, उद्योग और ट्रेड, व्यापार। Current status, issues and initiatives, current status क्या है, उसमें क्या इश्यूज है, उसमें आगे के लिए क्या इनिशिएटिव्स लिए गए हैं उसके बारे में। Major economic problems and government initiatives, economic reforms and liberalisation के बारे में जानकारी होनी चाहिए आपको। उसके बाद दोस्तों आता है human resource and economic development, मानव संसाधन विकास, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो संसाधन विकास का इंडेक्स होता है उसके बारे में, poverty and unemployment concept, types, causes, remedies and current flagship schemes, यानी कि जो गरीबी है और जो बेरोजगारी है उसके बारे में कैसे, किस प्रकार की होती है, कारण क्या है, इसके निवारण क्या है और कौन कौन सी स्कीम्स चल रही है। सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट में पिछड़े हुए वर्गों के उत्थान के लिए कौन कौन से सेक्शंस हैं उनके बारे में जानकारी आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद अगला टॉपिक दोस्तों, पहले हमने क्या पढ़ा दोस्तों, हमने पढ़ा इसमें हिस्ट्री आता है राजस्थान एंड वर्ल्ड का, फिर हम ज्योग्राफी भी गए उसमें भी राजस्थान वर्ल्ड इंडिया का, फिर हम इकोनॉमिक कंसेप्ट हमने पढ़े। अब आएगा आपको अगला टॉपिक है जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो स्टूडेंट साइंस एंड टेक्नोलॉजी को विज्ञान एंड प्रौद्योगिकी भी हम लोग कहते हैं। इसमें बेसिक्स ऑफ एवरीडे साइंस, जो रोजाना की आपके नित्य क्रम में जो साइंस का उपयोग होता है उसके बारे में बेसिक होना चाहिए।
Electronics, computers, information and communication technology, इनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। स्पेस टेक्नोलॉजी जो होती है उसके बारे में, सैटेलाइट्स वगैरह के बारे में जानकारी होनी चाहिए। डिफेंस टेक्नोलॉजी, रक्षा प्रौद्योगिकी, उसके बारे में जानकारी, नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में जानकारी होनी चाहिए। Human body, food and nutrition, health care के बारे में, यानी कि मानव शरीर, उसकी संरचना, खाना वगैरह क्या खाना चाहिए उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। Environmental and ecological changes and its impact, जो पर्यावरण के कारण है उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। Biodiversity, biotechnology and genetic engineering के बारे में जानकारी होनी चाहिए। Agriculture, horticulture, forestry and animal husbandry with special reference of Rajasthan, यानी कि कृषि और जंगल के बारे में, एनिमल हस्बेंड्री यानी पशुपालन के बारे में और बागवानी के बारे में, इनके बारे में सारी जानकारी ज़्यादातर रिस्पॉन्स राजस्थान को टच करते हुए होना चाहिए। Development of science and technology in Rajasthan, यानी कि राजस्थान में साइंस और टेक्नोलॉजी का कैसे डेवलपमेंट विज्ञान और प्रौद्योगिकी का हुआ है उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। उसके बाद में पॉइंट है reason, reasoning and mental ability, logical reasoning, deductive, inductive and abductive. Reasoning के बारे में जानकारी आपको यहाँ होनी चाहिए। फर्स्ट पॉइंट है statement and assumptions, statement and argument, statement and conclusion and courses of action, analytical reasoning. फिर आपकी मेंटल एबिलिटी का यहाँ पर परीक्षा ली जाएगी। इसमें number series, letter series, odd man out, coding, decoding, problems, relations, relations, shapes and their subsection. जैसे मेंटल एबिलिटी के आप बुक में कहीं भी उठा के पढ़ सकते हैं, उसको समझ सकते हैं। ये नंबर सीरीज बना के आपको पूछा जाएगा कौन सा नंबर मिसिंग है वगैरह, लेटर सीरीज बनाई जाएगी, ऑड मैन को आउट करिए, कोड को डिकोड करिए आप, प्रॉब्लम्स रिलेशंस के बारे में अलग पूछा जाएगा। बेसिक न्यूमेरिकेसी आपसे पूछी जाएगी। इसमें elementary knowledge of mathematical and statistical analysis, यानी कि गणित के बारे में आपको जानकारी, शुरुआती जानकारी होनी चाहिए। सेकंड है number system, order of magnitude, ratio and proportion, percentage, simple and compound interest, data analysis, जिसमें आपको tables, bar diagrams, pie graph, pie chart, line graph, ये सब चीजें आपको होती है। करंट अफेयर्स जिसको हम समसामयिकी भी कहते हैं, उसमें जो major current events and the issues of state Rajasthan, national and international importance के जो समसामयिकी में इश्यूज चल रहे हैं उसमें आपको रोज की पेपर्स वगैरह पढ़ के या मैगजीन्स वगैरह पढ़ के you can go through that. Persons and places in recent news, जो अभी न्यूज़ में जो चीज़ें चल रही है, जो व्यक्ति न्यूज़ में रोजाना आ रहे हैं वो क्यों आ रहे हैं, क्या कारण है, कौन कौन सी जगह आ रही है, उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। Games and sports related activities, खेलों से जो रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं उनके बारे में जानकारी आपको होनी चाहिए। तो इसके बाद दोस्तों ये मैंने आपको सिलेबस के बारे में सारी जानकारी दे दी है। RAS प्रीलिम्स जो राजस्थान RAS की परीक्षा का प्रारंभिक लेवल होता है, आज उसके सिलेबस के मैंने सारा आपके सामने कवर किया है। मैंने आपके सामने एक किताब को खोल दिया है। और दोस्तों मैं आपको बताऊं, कोई भी एग्जाम देने जाने से पहले अगर आप सोच रहे हैं कि मुझे RAS बनना है, तो फर्स्ट स्टेज जो आती है वो आती है आपने सपना देखा।
सेकंड स्टेज आती है दोस्तों बेसिक इंफॉर्मेशन ऑफ RAS, जो मैंने आपको दी, RAS के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी। अब इंफॉर्मेशन आपके पास आ गई, आपको मालूम पड़ गया कि ये तीन लेवल का एग्जाम है। अब इस लेवल के एग्जाम में क्या प्रश्न पूछे जाएंगे वो आता है आपके पाठ्यक्रम या Syllabus में। तो Syllabus के बारे में सारी जानकारी आपको दी है। कोई भी एग्जाम क्लिक करने से पहले, कोई भी एग्जाम के बारे में सोचने से पहले, सबसे पहले आपको उसके Syllabus की स्टडी करनी पड़ती है, उसके पाठ्यक्रम के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको लेनी पड़ती है। उस जानकारी के द्वारा आप मालूम कर सकते हैं कि इसमें से क्या मुझे आता है, क्या नहीं आता है, ये डेटा मुझे कहाँ से कवर करने हैं, ये मुझे पढ़ाई कहाँ से करनी है, ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए। दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि आपका ये साठ गज का घेरा या ये आपका ग्राउंड है, ये आपकी परीक्षा का स्थल है। इस परीक्षा में आपको ये अस्त्र शस्त्र दिए जाएंगे, बैट दिया जाएगा, बॉल दिया जाएगा, हॉकी दिया जाएगा, या आपको मुक्केबाजी के मैदान में उतार दिया गया है। अगर आप बैट बॉल की कला मुक्केबाजी के मैदान में काम में लोगे तो आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते। मुक्केबाजी में तो आपको सिर्फ ब्लॉक एंड पंच ही करना पड़ेगा। क्रिकेट में आपको दस चीज़ें सोचनी है, कैसे ब्लॉक करना है, कब पंच करना है, कब रन लेना है, कब चौका मारना है, कब छक्का मारना है। अलग अलग चीज़ें आपको इसमें करनी पड़ती है। तो अलग अलग गेम का अलग अलग नज़रिया होता है, अलग अलग सिस्टम होता है। वही सिस्टम Syllabus में हमारे को Syllabus की स्टडी के बाद में मालूम पड़ता है। तो मैंने आपको Syllabus के बारे में जानकारी दी। अगले लेक्चर में मैं आपको मेंस के Syllabus के बारे में जानकारी दूंगा। प्रीलिम्स में मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है, कैसे आपको पढ़ाई करनी है, कैसे क्या करना है, वो सब आपको मैं जो अपनी स्ट्रेटेजी क्लास लूंगा उसमें बताऊंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल बच्चों आप ये करिएगा, इन सारे जो Syllabus में मैंने आपको टॉपिक्स बताए हैं उनको अपने दिमाग में आप उतार लीजिए और उनको आपके दिमाग में क्लिक होना चाहिए कि मेरा ध्येय RAS करना है, RAS का Syllabus मुझे कवर करना है। आप मेंस से RAS का Syllabus कवर करना शुरू कीजिए, क्योंकि RAS के मेंस के 90% टॉपिक्स आपको प्रीलिम्स में मिल जाएंगे। पिछले साल की कट ऑफ लिस्ट को स्टडी कीजिए, पिछले साल के पेपर्स को स्टडी कीजिए और उसमें से अपना अपना रोड रोड मैप बनाइए कि कैसे आपको करना है। और उसके बाद में लास्ट में जाते जाते दोस्तों मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा, काम करो ऐसे कि पहचान बन जाए, काम करो ऐसे कि पहचान बन जाए, चलो ऐसे कि निशान बन जाए, चलो ऐसे कि निशान बन जाए। अरे जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, अरे जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, अगर दम है तो जियो ऐसे कि मिसाल बन जाए। तो दोस्तों आपको जीना है मिसाल बनने के लिए। आपको कीड़े मकोड़े नहीं है, आपको इंसान का स्वरूप दिया गया है और आप में ही वही दिमाग है जो दूसरों में है। तो लाखों हजारों लोग जो सक्सेसफुल होते हैं, आप उस भीड़ का हिस्सा मत बनिए। You will become the leader. आपको लीड करना है।
आपको लीड करने के लिए इस धरती पे भेजा गया है। अगर ये कंसेप्ट आपके दिमाग में बैठ जाता है तो आपको कोई नहीं हरा सकता, आपकी जीत सुनिश्चित है दोस्तों। तो मैं आपको सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा, आज के लेक्चर के लिए मेरा नमस्कार लीजिएगा और तीन लेक्चर्स मैंने लिए हैं, इनको लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर इतने कीजिएगा कि मैं अपने आप में मोटिवेट होकर नए नए लेक्चर्स आपके लिए रोज बनाता रहूं, आपको गाइड करता रहूं। मैं आपके साथ हमेशा हूं। धन्यवाद दोस्तों।